दुनिया भर के बाजारों में है भरपूर एक्शन और कल की शानदार रिकवरी और मजबूत क्लोजिंग के बाद भारतीय बाजार आज फिर से दमदार ओपनिंग के लिए तैयार होते हुए गैप से खुलने के बाद के एक्शन पर रहेगा फोकस। स्वागत है आप सबका Share Bazaar Live में। नमस्कार, मैं हूं Anil Singhvi.
और नमस्कार, मैं हूं दीपांशु भंडारी। एक्शन तो आपको आने वाला है Anil ji, mid week trading session है हमारा, वापस आ गया।
ओह wonderful, after long long time, दो हफ्ते बाद मिड वीक ट्रेडिंग सेशन सुना, one of the best.
दो हफ्ते बाद मिड वीक ट्रेडिंग सेशन सुनने को मिल रहा है, One of the best होना चाहिए। और वर्ल्ड कप चौके छक्के पड़े, हाँ मिस हो गया।
आपने देखा रात को मैच? हाँ,
<laughs> हाईलाइट्स देखी सुबह, मिस किया।
मिस हो गया? मैंने तो मिस किया। साढ़े बारह बजे वाला मैच देखना पड़ा, बट अब बड़ी तकलीफ हो रही है, नहीं कमी हो रही है।
साढ़े बारह मुश्किल होता है। हम्म हाँ थ्री जीरो, हाँ
थ्री ज़ीरो तो ठीक है, फिर इसका मतलब मैच ऐसा नहीं था कि जो पेनल्टी शूट आउट तक जाए, और वैसा हो तो शायद हाँ शूट आउट तक नहीं गया, तो मैच का फैसला नब्बे मिनट में हो गया।
पेनल्टी थी मैच में, बट शूट आउट तक नहीं गया, शूट आउट नहीं गया।
तो वैसे तो क्रोएशिया भी बहुत बढ़िया टीम थी, हाँ मतलब full marks to Croatia.
बहुत बढ़िया खेली है सर उन्होंने। Absolutely.
So final Germany versus Argentina, France, sorry France,
France, France आएगा,
मेरी तो उम्मीद फ्रांस की है।
हाँ उम्मीद फ्रांस की है ना, बहुत अच्छा खेला है।
हाँ, मोरक्को ने भी बहुत अच्छा खेला, लेकिन मेरी उम्मीद फ्रांस की है। फ्रांस फुल फॉर्म में है और आ, साथ ही साथ एम्बापे फुल फॉर्म में है, अलग ही लीग में है।
फुल फॉर्म में, अलग ही लेवल के हैं।
नेक्स्ट बिग प्लेयर Ronaldo Messi के बाद अब सो आई थिंक बट एक बढ़िया सेमीफाइनल आज फिर से और फाइनल भी दमदार होगा।
मेसी और मापे दोनों आज होना चाहिए।
हाँ, अर्जेंटीना मोरक्को के बजाय मैं फ्रांस अर्जेंटीना देखना फाइनल ज़्यादा पसंद करूँगा।
हाँ फाइनल सबकी वही पसंद रहेगी, मज़ा आएगा उसमें।
हाँ पसंद वो वो दमदार मैच होगा। लेट्स सी, बट ज़बरदस्त एक्शन वहाँ पर भी है, अमेरिका में भी है।
एब्सोल्युटली ज़बरदस्त एक्शन बिल्कुल। और बाजार में तो <laughs> कुछ ज़्यादा ही एक्शन हो गया कल तो।
<laughs>
समझ समझना है सर, एक बार पहले सुबह की बड़ी बातें बता दें।
बड़ी बात है, अमेरिकी बाजारों से ही आती हुई दिख रही है। अमेरिकी बाजारों में एक बार के लिए बड़ा गैप अप लगभग लगभग हजार पॉइंट का दिखा डाउ पे, लेकिन हाँ बंद होते होते सौ पॉइंट की तेजी डाउ में भी, नैस्डैक में भी। इसका करेंगे पूरा विश्लेषण। वजह आपके सामने दूसरे ट्रिगर के तौर पर महंगाई घटकर सात दशमलव एक प्रतिशत, लेकिन इट्स नॉट डन येट। आज रात को अमेरिका में फेड की बैठक है और उसका आने वाला है फैसला ब्याज दरों को लेकर। सबको पता है क्या होगा, इसका भी पूरा विश्लेषण होगा, लेकिन फेड चेयरमैन कहेंगे क्या ये किसी को नहीं पता।
हम्म कहेंगे क्या, बिल्कुल
तो चलिए उसका भी अंदाज लगाने की कोशिश करेंगे। इस बीच कुछ और ट्रिगर्स हैं जो बेहद मजबूत होते दिख रहे हैं। डॉलर इंडेक्स छह महीनों के निचले स्तरों पर एक सौ चार के आसपास आ चुका है। सोना चांदी तेज दौड़ लगाते हुए दिख रहे हैं। कच्चे तेल में भी थोड़ी उछाल फिर से बनी है अस्सी डॉलर के आसपास की। तो ये सारे ट्रिगर्स हैं जिनके दम पर आज <coughs> हमारे लिए होगा एक बहुत बिजी डे।
बिल्कुल सर, बिजी डे तो होने वाला है, बहुत सारी चीज़ों पर आपको रखनी है नज़र, एक्शन भी होने वाला है। एक हम्म
सोचो पेटीएम का बायबैक ट्रिगर में नहीं आ पा रहा है टॉप फोर में,
हाँ तो इमेजिन करिए कितने हैं। हाँ तीन आईपीओ, हम्म
तीन आईपीओ ट्रिगर में नहीं आ पा रहे हैं। इससे समझ लीजिए कि एक्शन कितना ज्यादा है।
बिल्कुल।
मूव तो अच्छी आ रही है सर। एक बार वो जो ग्लोबल एक्शन हुआ उसी पर कर लेते हैं, क्योंकि इतने सारे ग्लोबल फैक्टर्स हैं। तेल ऊपर आ गया आपका, बट सामने Dollar फिसल चुका है। डाउ 700 अंक ऊपर गया इंट्राडे में। एक बार तो लग रहा था कि 35,000 के ऊपर भी जा सकता है, बट बढ़िया एक्शन रहा। हुआ क्या है, ये 700 अंक ऊपर क्यों गया और उसके बाद वहां से 600 अंक गिरकर क्यों बंद हुआ?
तो पहले इसके लिए वजह समझ लें कि जाने की वजह और नीचे आने की वजह दोनों समझ लें।
जी।
सबसे पहले कल अमेरिका में जो देर रात महंगाई के आंकड़े आए उम्मीद से काफ़ी बेहतर रहे। सात दशमलव तीन प्रतिशत की उम्मीद थी, महीने दर महीने कम होना था, लेकिन आया सात दशमलव एक प्रतिशत का आंकड़ा, यानी कि महंगाई ज़्यादा तेज़ी से घटी है। बस इसी से जोश आया और जोश दो जगह आया, न सिर्फ डाउ में बल्कि बॉन्ड मार्केट में।
हम्म
बॉन्ड मार्केट में बॉन्ड यील्ड्स दस बेसिस पॉइंट, ग्यारह बेसिस पॉइंट घटी, साढ़े तीन परसेंट के आसपास आ गई। Dollar इंडेक्स तेजी से घटकर 103 के नज़दीक आया, अब 104, 105 के आसपास है। और डाउ ने जो छलांग लगाई लगभग लगभग 900 पॉइंट ऊपर, तो 925 पॉइंट तो मैंने ऊपर देखा था दीप।
हम्म हम्म
और उसके बाद लोगों को लगा कि आह ऑल इज वेल, अब सब कुछ ठीक है, <laughs> महंगाई कंट्रोल में आ रही है।
all is well, हम्म
और ये जो एकदम क्रेजीनेस, पागलपन, एकदम जो मजबूती से उछाल जो दिखाई, उसके बाद लोगों को याद आया, आ आज रात को फेड की बैठक भी, आई मीन उनके लिए कल कल फेड की बैठक भी तो है।
हाँ हम्म हम्म
और भले ये नंबर से आधा परसेंट तो बढ़ाई गई, तो उसके बाद थोड़ी सी वो कहना चाहिए कि
बढ़ाएगा, थम गए बाजार, संभल गए, सेंस वापस आ गया, हाँ होश में वापस आया।
हाँ मतलब सेंस में वापस आए, होश में, और होश में आने पता चला कि आह नौ सौ पॉइंट ऊपर है, लेट्स सेल इट, थोड़ा प्रॉफिट बुक किया जाए, आ, बड़ा गैप मिल रहा है और फिर देखते हैं फेड क्या कहता है, क्या करता है। सो आई थिंक दोनों तरह के मूव सही है, बढ़ने वाला भी गलत नहीं था क्योंकि शॉर्ट्स काफ़ी थे सिस्टम में और पिछले कुछ दिनों से डाउ गिरा हुआ भी था।
हम्म
इस बड़ी इवेंट के पहले आप देखिए सिर्फ एक परसों का छोड़ दीजिए, बाकी तीन चार दिन से तो डाउ रोज तीन तीन सौ पॉइंट घट भी रहा था, करेक्ट।
हम्म बिल्कुल सर। हम्म
तो उस हिसाब से बढ़ना एक, और हमारा जो टारगेट था दीप चौंतीस हज़ार पाँच सौ सतासी जिसकी हम बात कर रहे थे, उसके थोड़ा ऊपर निकला, लेकिन फाइनली डाउ उसके नीचे आकर बंद हुआ। सो आई थिंक अभी भी आ, एक तरफ जहां कंफर्ट कॉन्फिडेंस है कि अब महंगाई का पीक हो चुका है, अब शायद बॉन्ड यील्ड्स के हमने पीक देख लिए, <coughs> Dollar इंडेक्स के पीक देख लिए, लेकिन अभी भी हम खतरे से बाहर हैं ऐसा नहीं है।
हम्म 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 हम्म
आधा परसेंट तो और बढ़नी बढ़नी है, उसके बाद देखते क्या कुछ होता है। कोई भी ये नहीं कह सकता कि आधा परसेंट की बढ़ोतरी आज जो होनी है वो फाइनल है, और इस वजह से अमेरिकी बाजार वापस थोड़े से नीचे आए।
राइट, हम्म
सो आई थिंक ठीक है, कभी कभी क्रेजीनेस होती है, इस तरह का होता है, यही मार्केट की खूबसूरती और खासियत है कि उससे ज़्यादा बढ़ जाता है, आपसे सो, सोचते उससे ज़्यादा घट जाता है, और आप सोचते हैं उससे ज़्यादा सुस्त रहता है, और आप सोचते हैं उससे ज़्यादा कई बार उतार चढ़ाव दिखा देता है।
हम्म बिल्कुल।
तो कब कौन सा एक्शन बाजार दिखाएगा ये बाजार डिसाइड करता है, आप और हम नहीं कर सकते।
हम्म
आ, लेकिन वही है कि कभी कभी अति उत्साहित होने में नुकसान रहा। मैं भी हो गया था कल, मैं भी डाउ के हज़ार पॉइंट देखा तो मैंने भी ट्वीट किया था, मैंने कहा वाह ये तो बढ़िया है।
हम्म हम्म
फिर मैंने कहा ट्वीट तो डिलीट नहीं करूँगा, <laughs> उस समय तो मज़ा आया था।
नहीं। हाँ।
<laughs> तो, तो ठीक है, पार्ट ऑफ लाइफ है, ये तो चलता है।
होता रहता है। हम्म।
मतलब वैसे ही कि ओवरऑल अमेरिकी बाजारों के लिए जो डायरेक्शन है वो अच्छे हैं, आप सही डायरेक्शन में जा रहे हैं।
हम्म। अच्छा।
अब इसमें एक चीज़ और दीप कहना चाहता हूँ जो थोड़ी सी अलग हटकर, जो थोड़ा सावधानी रखने वाली बात है। एक तरफा गिरावट आपकी कच्चे तेल में हुई है, पचहत्तर डॉलर तिहत्तर डॉलर तक आया, तो अब अस्सी पचासी के रेंज में वापस आकर स्टेबल हो तो कोई बड़ी बात नहीं, एक रिबाउंड आ सकता है।
जी।
एक तरफा गिरावट आपकी बॉन्ड यील्ड्स में ही हुई है, ठीक है, आ, वापस बॉन्ड यील्ड आपके साढ़े तीन परसेंट से चार परसेंट की तरफ धीमे धीमे वापस बढ़ जाए, तीन दशमलव आठ प्रतिशत के आसपास आ जाए, कोई बड़ी बात नहीं।
हम्म। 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 हम्म।
एक तरफा आपका डॉलर इंडेक्स 103 104 तक आया है, वापस 108 110 तक डॉलर इंडेक्स आ जाए, एक रिमाउंड देने के लिए तो बड़ी बात नहीं। कभी भी मार्केट एक तरफा चाल तेजी या मंदी की तरफ लगातार नहीं करता, तो वापस रिबाउंड आते हैं।
हम्म।
तो इस वक्त ये कुछ कुछ चीज़ें जो डॉलर इंडेक्स की कमजोरी, कच्चा तेल <clears throat> और साथ ही बॉन्ड यील्ड्स ओवरसोल्ड है।
हाँ।
इक्विटी कभी ओवरसोल्ड होती, कभी ये भी ओवरसोल्ड है, तो एक बाउंस बनता तो यहाँ पर थोड़ी सी आपको उस बाउंस के हिसाब से सावधानी रखनी है।
यस।
और ये सावधानी कब रखनी है उसका टाइमिंग भी बता दूँ, आज नहीं, ये सावधानी आज हम फेड को देखेंगे, सुनेंगे और उसके बाद रखेंगे।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। Got it.
तो फेड का एक बार काम हो जाए ना, तो आज फेड आधा परसेंट बढ़ाएगा, सबको पता है, राइट।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन इसके बाद क्या, आगे के लिए क्या डायरेक्शन आता है, वो जैसे क्लैरिटी आ जाए उसके बाद हम देखेंगे इन चारों एसेट क्लास जो है इनमें कैसे क्या आगे का मूव होगा। तो अब मतलब अगर किसी को बेचना है तो कि भाई मुझे तो नीचे के लेवल पे बेचना है, तो वो अब उनके लिए लेट हो चुका है।
हम्म।
इक्विटी की बात नहीं कर रहा हूँ, ये चारों एसेट्स की बात कर रहा हूँ।
राइट।
तो थोड़ा सा अब आज की फेड की बैठक और निकल जाए, उसके बाद डिसाइड करेंगे। अदरवाइज Global Markets ठीक है,
ग्लोबल मार्केट ठीक है,
नंबर्स अच्छे, इकोनॉमी के नंबर अच्छे हैं जो कॉन्फिडेंस देने वाले हैं।
नंबर्स अच्छे। हम्म। बिल्कुल। और इससे पहले जो दो तीन दिनों का थोड़ा सुस्त एक्शन बना हुआ था, हमारे बाजार ने तो उसको पूरी तरह से एक्सेप्ट कर लिया, नकारा और अपनी चाल में चले।
जी जी। हम्म।
तो अब जो ग्लोबल एक्शन फिर से थोड़ा चुस्त होते हुए दिखा है, हम क्या करेंगे?
दीप, हम ऑलरेडी इसका अंदाजा कल लगा चुके थे <clears throat> कि थोड़ा तो बेहतर होगा।
हम्म।
हम अठारह छः सौ पर चार दिनों की ऊंचाइयों के आसपास जाकर बंद हुए क्लोजिंग बेसिस पर Nifty पर।
जी।
बैंक Nifty तो रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड रोज बना रहा है, करेक्ट।
हम्म।
चौवालीस हज़ार के बड़े आंकड़े के आसपास आकर आप बंद हुए। आज सेंचुरी मार्कर एस ऊपर खुलने को तैयार है, एकदम ठीक है।
यस। हम्म।
आ, कल हमने कहा था कि पिछले कुछ दिनों की सबसे छोटा बिकवाली का आंकड़ा आया था एफ का, आज आप आंकड़ा देखिए खरीदारी का आ गया कैश मार्केट में और बेहतर है, तो हमारे संकेत तो बेहतर है।
बिल्कुल आया था, बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
और अच्छी बात दीप ये कि अब पिछली जो तेजी बनी है अमेरिकी बाजारों में <clears throat> उसमें हमने ज़्यादा पार्टिसिपेट नहीं किया।
हम्म। हम्म।
पिछली बार जो कच्चा तेल घटकर एकदम तेजी से नीचे आया तो हम उसमें भागे नहीं, तो हम अमेरिकी बाजार बढ़ेंगे या कच्चा तेल घटेगा कुछ अंदाजा पहले लगा चुके थे। और अच्छी बात है कि जब पहले ज़्यादा भागे नहीं तो गिरने की रिस्क आपकी कम हो जाती है, इसलिए हम गिरे भी नहीं।
लगा चुके थे। हम्म। हम्म।
अब बढ़ने में भी हम थोड़ा सा उतना नहीं बढ़ेंगे जितना अमेरिका भाग रहा है, लेकिन हमारा ट्रेंड क्लियर है और उस ट्रेंड को क्लियर रखने के लिए आज जो मैंने स्ट्रेटजी में पहला सेंटेंस लिखा वो मैं यहाँ दोहराना चाहता हूँ।
हम्म। हम्म।
एक सिंपल सी स्ट्रेटजी रखनी है जिसका हम जिक्र कल भी कर रहे थे दीप, आज फिर से करना चाहता हूँ, इनफैक्ट पिछले दो चार दिनों से कर रहा हूँ। आप सिर्फ दो चीज़ें ध्यान में रखिए, सिर्फ दो चीज़ें, और वो ये कि क्या लेवल है जिस पर मुझे फोकस करना है नीचे की तरफ, इसके नीचे जाए तो मुझे चिंता है।
हम्म। हम्म। राइट। हम्म।
तो पहली लाइन जो है वो ये अठारह चार सौ पचास, गांठ बांध लीजिए Nifty, जब तक इसके नीचे Nifty बंद ना हो तब तक आपको तेजी में ही रहना है,
ठीक है, क्लियर है।
बहुत क्लियर है।
हम्म।
तैंतालीस हज़ार पाँच सौ बैंक Nifty, जब तक इसके नीचे बंद ना हो आपको तेजी में ही रहना है। दोनों लेवल आप नोट करके रख लीजिए।
गॉट it.
तेरह दिन हो गए आपको अठारह हज़ार पाँच सौ के ऊपर बंद होते हुए।
तेरह दिन ऊपर बंद होते होते। हम्म।
बैंक Nifty चार दिन हो गए तैंतालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर बंद होते हुए। और अगर आपको और ज़्यादा डीप और एकदम कंफर्टेबल बहुत बढ़िया स्टॉप लॉस चाहिए बैंक Nifty पे और बड़ा रख सकते हैं तैंतालीस हज़ार पाँच सौ पॉइंट और नीचे, चौदह ट्रेडिंग सेशन से हम तैंतालीस हज़ार के नीचे बंद नहीं हुए।
हम्म। अच्छा।
तो आपकी श्रद्धा पर है। मेरे हिसाब से बैंक Nifty चूंकि ज़्यादा भागा है इसलिए मैं वो गेंस प्रोटेक्ट करने के लिए छोटा स्टॉप लॉस यहाँ रख रहा हूँ तैंतालीस हज़ार, लेकिन जिसकी रिस्क लेने की ताकत थोड़ी ज़्यादा है हज़ार पॉइंट की वो तैंतालीस हज़ार रखे, अदरवाइज अठारह चार सौ पचास और स्टॉप लॉस अठारह पाँच सौ है, पचास पॉइंट का क्वेश्चन हाँ रख लेना।
हम्म। तैयालीस हज़ार ओके। हम्म। हम्म। वो तो होना चाहिए, थोड़ा रखना चाहिए।
तो जब तक ये है तब तक आपको बने रहना। अब आपको ये लगेगा बने रहना तो अपसाइड कितनी, करेक्ट, अठारह नौ सौ उन्नीस हज़ार, यानी अठारह हज़ार आठ सौ सतासी का आपने लाइफ हाई बनाया, उसके आसपास जाने की तैयारी बैंक Nifty की फिर से हो रही है।
हम्म। बिल्कुल। ओके,
और बैंक Nifty चौवालीस हज़ार के आसपास कल बंद हुआ है, एक बार पार करके निकलेंगे तो पैंतालीस हज़ार के आसपास तक की जाने की तैयारी बैंक Nifty की। अब सौ पचास दो सौ पॉइंट थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है मूड माहौल के हिसाब से, लेकिन आप उस डायरेक्शन में जा रहे हैं, ये डेटा भी बता रहा है, मूड माहौल भी बता रहा है, और इसकी फाइनल कंफर्मेशन कल सुबह ले लेना मुझसे आप।
हो सकता है। हम्म। हम्म। ओके, आज थोड़ा फेड का एक्शन निकल जाए। हाँ।
हाँ भाई एक है ना सामने बड़ी इवेंट है तो क्यों मतलब ऐसा उठा पड़ेगा, एक दिन और क्या फर्क पड़ता है, बट आपको दिमाग में डायरेक्शन क्लियर होना चाहिए, इसलिए मैं आज ही बता रहा हूँ, इसकी फुल कंफर्मेशन कल मिल जाएगी।
हम्म। राइट, गॉट it,
और अगर फर्ज करें भगवान ने करे कल ही आपका तैंतालीस पाँच सौ के नीचे बंद होता है, अठारह चार सौ पचास के नीचे बंद होता है, तो ये कैंसिल, सिंपल है ना।
कैंसिल. हम्म।
तो ये सारी की सारी आपको ध्यान में रखने वाली। तो हमारे बाजार बेहतर हैं, मजबूत है, ग्लोबल सपोर्ट भी है, लोकल सपोर्ट भी है।
हम्म। लोकल सपोर्ट भी है, बिल्कुल। आ, एक चीज़ इंटरेस्टिंग है जो सारे आपके सपोर्ट की बात कर रहे हैं, आपने दो तीन दो दिनों से आप ये बात कह भी रहे हैं, कॉल राइटर्स के लिए, option writers के लिए, कॉल पुट दोनों, वो इंटरेस्टिंग आपने एक पॉइंट बनाया कि अगर आप ये कर रहे हैं, वॉलेटिलिटी जिस तरह से लो है, प्रीमियम जिस तरह के हैं, अगर आप राइटिंग कर रहे हैं तो आप बड़ी प्रॉब्लम में फंस सकते हैं।
हाँ, option writer, कॉल पुट दोनों। हाँ हाँ,
और ये हमने दो दिन से होते हुए देखा है, आज भी इसका
ये ये तो किस्मत अच्छी है कि जो हमारे ऑप्शन राइटर्स है ऑप्शन यहाँ के राइट करते हैं, <laughs> डाउ के नहीं करते।
हाँ
समझो अगर आप कल डाउ के ऑप्शन आपने बेच रखा है पुट ऑप्शन, यानी कि तेजी की पोजीशन बना रखी है, और हज़ार पॉइंट डाउ ऊपर हो तो बैंड बज जाएगी ना।
जी ऊपर हो तो बिल्कुल।
और सेम चीज़ है, जब ऑप्शन में जो वॉलेटिलिटी इंडेक्स है लोएस्ट लेवल के आसपास चल रहा है, वो कल भी तीन परसेंट घटाया विक्स, बारह अट्ठासी।
यस, हम्म
अरे इस विक्स में कोई बेचा जाता है क्या?
हम्म एग्जैक्टली, हम्म
रिस्क बहुत है। मतलब अब बेचो, मैं मना नहीं करता मत बेचो, बेचो, लेकिन फिर आप वो दूर के आपको स्ट्राइक बेचने पड़ेंगे, और दूर की स्ट्राइक में मिलता क्या है?
हम्म
चना मुरमुरा, और आपको तो खानी क्रीम,
करेक्ट, हम्म
करेक्ट। तो क्रीम वाला मामला नहीं है। अब दो तरह से होता है दीप, क्या होता है, ऑप्शन राइटर अगर वॉलेटिलिटी में बेचता है तो रिस्क बढ़ जाती है, और स्टेबल मार्केट में बेचता है तो प्रीमियम नहीं मिलती। तो कमाना कौन से कौन से बिजनेस में कमाना आसान है? हर बिजनेस में मुश्किल है, लेकिन आपको रिस्क के साथ कमाना है।
हम्म
आप बोलो मैं आज बहुत सेल करूँगा, मैंने एक दुकान खोली, नहीं नहीं, किसी छोटे से कस्बे में, और जिसको चाहिए मेरे से आके मान ले जाओ, एक महीना, दो महीना, तीन महीना, छः महीना, जितनी उधार चाहिए मैं दूंगा।
लूंगा।
सबसे ज़्यादा भीड़ कहाँ पड़ेगी?
हम्म जब उधार दे रहा है।
वही, हाँ, जब तक जियो उधार लेके घी पियो, ये तो हमारी कहावत ही है पुरानी। तो फिर आप बोले मेरा तो वो देखिए मेरी टॉप लाइन ई कॉमर्स कंपनियों की तरह <laughs> कि देखो इतना बिजनेस है।
हम्म हाँ <laughs> करेक्ट, हाँ
अरे भाई, लेकिन वो फ़ायदा नहीं ना, आप कर लोगे।
फायदा नहीं है।
सेम सिचुएशन आपके लिए है।
हम्म
ऑप्शन राइटिंग में अगर आपको पैसा नहीं मिल रहा है, वो नहीं बन रहा, रिस्क है, तो क्यों करना है?
हम्म हम्म हम्म
सो ये सारी चीज़ ध्यान में रखनी जरूरी। तो इसलिए मैं अभी भी कह रहा हूँ कि जिस लेवल पर विक्स आ गया है और जिस तरह के माहौल में हम हैं, आ, अभी भी ऑप्शन बेचने में सावधानी रखें।
हम्म सावधानी।
हाँ, ऑप्शन इजीली ना बेचे कोई बात मत बेचिए, मैं तो बोलता हूँ एक दो दिन नहीं बेचेंगे क्या फ़र्क पड़ेगा।
हम्म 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 राइट, रिस्की है।
और बेचना है तो ओवरनाइट मत रखिए, ओवरनाइट रखना रिस्की है। ओवरनाइट रखना है, आप सोचते हैं इससे ज़्यादा क्या होगा, ये तो दिमाग में लाओ मत, इससे ज़्यादा क्या बढ़ेगा, इससे ज़्यादा क्या घटेगा, आपको उन्होंने डिसाइड करने वाले इससे ज़्यादा घटेगा कि नहीं बढ़ेगा।
हम्म एग्जैक्ट
और जब इतना सुस्ती वाला मार्केट आपका दो ढाई हफ्ते का निकल गया
हम्म हम्म
और इतने लोअर विक्स पे है, कभी नहीं बेचना ना, ये ध्यान रखने की बात।
कभी नहीं बेचना है। इस पर इनफैक्ट आपने एक बार पहले भी चेतावनी दी थी और वही अगर आपने फॉलो किया होता तो आप इस बड़े रिस्क से बच जाते। एक बार देख लेते हैं इस पर अनिल जी ने पहले भी क्या कहा है आपको।
यहाँ पे ऑप्शन बेचने की ज़रूरत ना करें। कॉल और पुट राइट करते वक्त थोड़ा सा सावधान रहें।
हम्म
अब ऑप्शन राइट करना रिस्की हो सकता है।
हम्म राइट,
ऑप्शंस की वॉलेटिलिटी लोएस्ट लेवल के आसपास है, वहाँ पे ऑप्शन राइट करना खतरे से खाली नहीं है।
यस सर, हम्म तो ये था आपके लिए ऑप्शन राइटर्स को क्या करना नहीं चाहिए इस बाजार में या कैसे बचना चाहिए आ, आ, ऐसे बाजार में।
या नहीं करना चाहिए। हाँ जी, नहीं नहीं, कभी कभी दीप है ना, क्या करने से ज़्यादा क्या नहीं करना वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है।
हम्म क्या नहीं करना वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बिल्कुल सर।
ट्रेड लेने से ट्रेड नहीं लेना इंपॉर्टेंट ज़्यादा हो जाता है, खरीदने या बेचने का डिसीजन लेने से बैठे रहना कुंडली मारकर वो ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है।
हम्म हम्म
हाँ एक्चुअली मैं आप बताऊँ, मैं एक सर्वे भी करवा दूँ, अभी बात निकली है तो मेरे दिमाग में आया।
करेक्ट सर। हम्म जी।
मुझे बताइए, आप लोगों के पोर्टफोलियो में कोई भी एक दो स्टॉक जो भी या मार्केट में, क्या आपने मोटा पैसा किसी स्टॉक में या अपने पोर्टफोलियो में इस वजह से बनाया कि आपने कुछ नहीं किया, बैठे रहे?
हम्म हम्म
कई बार ये होता है कि हाँ डिसीजन लेना लेना आदमी आलस में भी नहीं लेता और पता चला पड़े पड़े स्टॉक पाँच गुना दस गुना हो गया।
जी हो गया बिल्कुल।
ऐसा बहुत लोग फिजिकल पड़े, हाँ कराएंगे हाँ कराएंगे डीमेट, उस चक्कर में पाँच साल डीमेट नहीं कराते पता चला स्टॉक दस गुना हो गया।
ये
ऐसा आप में से कई लोगों के साथ हुआ होगा जिसमें बड़ा पैसा बना। I am sure आप नोट करके देखिए, इंट्रोस्पेक्ट करिए, अंदर झांक के देखिए, आपका पैसा ज़्यादा इस वजह से बना कि आपने कुछ नहीं किया।
हम्म करेक्ट सर,
ज़्यादा एक्टिव होते ना, हाँ तो बिक जाता, हाँ रोज देखते तो बिक जाता।
एग्जैक्टली बिक जाता। हम्म
कभी कभी पोर्टफोलियो को रोज नहीं देखना, ये भी फायदा हो सकता है। और ऐसा किस किस के साथ हुआ मुझे ट्वीट करके बताइए, पोर्टफोलियो में या स्टॉक के साथ, नाम के साथ बताइए, मैं देखता हूँ, मैं आपके ट्वीट पढ़ूंगा।
ये फायदा होता है। हम्म बिल्कुल।
आने दो
भेजिए ट्वीट और बताइए हमें भी। पर सर अब पहले एक बार स्ट्रैटेजी बता दीजिए, कुछ स्टॉक्स और बाकी चीज़ों पर बात करनी है, एक बार पहले स्ट्रैटेजी समझ लेते हैं, पेटीएम पे करेंगे बात।
बिल्कुल। हाँ स्टॉक पेटीएम पे करेंगे, अच्छा करेंगे, ठीक है, ओके।
हम्म
ग्लोबल पॉजिटिव है, एफ आईज और डी आईज के संकेत न्यूट्रल है, वायदा संकेत न्यूट्रल है, सेंटीमेंट मेरा कल से फिर पॉजिटिव हो चुका है और ट्रेंड भी पॉजिटिव है।
हम्म
तो वो तो स्टॉप लॉस और वाली बात तो मैं बता ही चुका हूँ कि अठारह चार सौ पचास और तैंतालीस पाँच सौ के स्टॉप लॉस के साथ आपको तेजी की पोजीशन बरकरार रखनी चाहिए। ऊपर के टारगेट अठारह हज़ार नौ सौ उन्नीस हज़ार की तरफ के बनेंगे और पैंतालीस हज़ार के आसपास के बैंक Nifty के बन सकते हैं।
हम्म
ये ध्यान में रखिए, ये पोजिशनल ट्रेडर्स के लिए आपके लिए राय है। Nifty कल भी आपको एक ही सपोर्ट जोन दिया था दीप, आज फिर से एक ही है, काफ़ी है, अठारह हज़ार पाँच सौ, अठारह हज़ार पाँच सौ पचास, इससे नीचे की ज़रूरत है नहीं। ऊपर की तरफ छः सौ पचास, सात सौ, इसके आसपास हम खुलकर देखेंगे कि क्या करना है। ऊपर में उसके बाद सात सौ पच्चीस से आठ सौ पच्चीस, ये है आठ सौ पच्चीस कर दीजिए इसको, सत्रह हज़ार सात सौ पच्चीस, आठ सौ भी चलेगा, आठ सौ पंद्रह होता है, तो जो भी है आप देख लें, ये है आपके लिए ऊपर का जोन। बैंक Nifty तैंतालीस हज़ार सात सौ, तैंतालीस हज़ार सात सौ पचहत्तर, ये आपके लिए दिन के लिए तुरंत मजबूत सपोर्ट का काम करेगा और इसके नीचे जाने के चांस कम है। तैंतालीस पाँच सौ, तैंतालीस छः सौ पचास एकदम परफेक्ट और ख़रीदारी की जगह है। इस रेंज में आए तो बिना किसी के इनविटेशन के इंतज़ार किए ले ही लेना है। जैसा मैं तियालीस तीन सौ, तीन सौ पचहत्तर की रेंज में बोलता था दीप, वो रेंज तैंतालीस पाँच सौ, तैंतालीस छः सौ पचास अब हो चुकी है।
हम्म
इस रेंज में हंड्रेड परसेंट पक्का जब भी आए लेना ही लेना है आपको।
गॉट इट.
ऊपर की तरफ जो बैंक Nifty का हायर जोन है, I don't know,
हम्म
अंदाज से दे रहा हूँ, चौवालीस हज़ार चार सौ, चौवालीस हज़ार पाँच सौ नीले खुले नीले आकाश में आप चौवालीस हज़ार के ऊपर खुलेंगे तो फिर क्या आपकी जहाँ मर्जी है वहाँ तक नहीं नहीं, ये तैंतालीस पाँच सौ कैसे होगा?
अब तो हाँ आ गए। हम्म हम्म
चौवालीस हज़ार, चौवालीस हज़ार पाँच सौ, चौवालीस चार सौ, चौवालीस पाँच सौ, ये ऊपर का आपका रेंज होगा चौवालीस चार सौ, चौवालीस पाँच सौ, इसको ठीक करिए। और बैंक Nifty पे आज मैंने एक बहुत स्पेशल स्ट्रेटेजी बनाई है दीप,
हम्म
जो मैं आपको थोड़ी देर में आगे बताऊंगा।
ठीक है सर,
तो ये आपके लिए ऊपर के लेवल। Nifty में नीचे का सपोर्ट लेवल एक ही दिया है, बैंक Nifty में ऊपर रुकावट का लेवल एक ही दिया है, चौवालीस चार सौ, चौवालीस पाँच सौ अंदाज से।
अंदाज से ठीक है sir.
Nifty support अठारह छः सौ दस पर आप बंद हुए, अठारह पाँच सौ पचहत्तर, पाँच सौ पचास, पाँच सौ पच्चीस और पाँच सौ, हर पच्चीस पॉइंट पर सपोर्ट है।
Nifty support पॉइंट पे हम्म
जैसा कल हम रुकावट की बात कर रहे थे, अब वो सपोर्ट हो गया, उसके नीचे अठारह चार सौ पचास बस। ऊपर छः सौ के ऊपर आपका छः सौ पचास, सात सौ, सात सौ पच्चीस, सात सौ पचहत्तर, आठ सौ और आठ सौ पचहत्तर तक की जगह आज और आने वाले कुछ समय के लिए खुलती है Nifty में। बैंक Nifty तैंतालीस नौ सौ पचास पर आप बंद हुए हैं, तैंतालीस आठ सौ पचास, सात सौ पचहत्तर दो छोटे सपोर्ट लेवल, सात सौ छः सौ पचास मीडियम, छः सौ और पाँच सौ फाइनल सपोर्ट लेवल के तौर पर बैंक Nifty. ऊपर का लेवल बैंक Nifty पे एक भी नहीं, अंदाज से सारे चौवालीस एक सौ पचास, चौवालीस दो सौ पचास, उसके बाद चौवालीस तीन सौ पचहत्तर, चौवालीस चार सौ पचास, सारे लेवल अंदाज से दिए हुए हैं, लेवल कोई खास है नहीं। सीधा छोटी सी रुकावट आपकी चौवालीस हज़ार एक सौ दो सौ के आसपास है बैंक Nifty में, और उसके बाद चौवालीस पाँच सौ के आसपास है, तो आप अपने हिसाब से लेवल है नहीं जी जी एफ I की इंडेक्स लॉन्ग पोजीशन ये सब होने के बावजूद सिर्फ एक परसेंट बढ़ी, कंफर्टेबल है।
है नहीं जो निकल, ठीक है सर।
पुट कॉल रेशियो 1.05 पर कंफर्टेबल है। बैंक Nifty का पुट कॉल रेशियो जरूर थोड़ा हायर साइड पर है, एक इकतालीस हो चुका है।
जी सर,
सो I think ऊपर के लेवल पर जब अगर आप चौवालीस चार सौ पाँच सौ के आसपास बैंक Nifty में देखें तो ज़्यादा गैप से खुलने पर बैंक Nifty में खरीदारी ना करें, थोड़ा नीचे आने दें, फिर खरीदें और प्रॉफिट बुक करके वापस आने का नीचे इंतजार करें। हो सकता है अब थोड़ा सा बैंक Nifty ब्रीदर लेने की कोशिश करें और Nifty थोड़ा कैचअप करने की कोशिश करें, वो हो सकता है ये पुट कॉल रेशियो एक बार या तो हल्का हो गया दिन के दौरान तो वापस बढ़ जाएगा।
कैचअप करने की कोशिश, ठीक है सर। मौजूदा पोजीशंस,
स्टॉप लॉस एक ही अठारह चार सौ पचास अपना सेम। बैंक Nifty पर इंट्राडे तैंतालीस सात सौ, क्लोजिंग तैंतालीस पाँच सौ सेम, कोई मतलब ज़्यादा है नहीं। जिनको इंट्राडे दूर रखना है तैंतालीस पाँच सौ भी रख सकते हैं, लेकिन मेरा मानना है कि तैंतालीस सात सौ ठीक है इंट्राडे और तैंतालीस पाँच सौ क्लोजिंग ठीक है, ये आपके लिए स्टॉप लॉस।
ठीक है,
शॉर्ट साइड पे अठारह सात सौ पच्चीस ये आपका इंट्राडे और क्लोजिंग दोनों बेसिस पे स्टॉप लॉस है। और बैंक Nifty का हो चुका है वैसे तो कायदे से, कल हमने तैंतालीस सात सौ का दिया था इंट्राडे क्लोजिंग दोनों लगाया तो ठीक, नहीं लगाया तो आपकी मर्जी, अब भी नहीं लगाया तो चौवालीस हज़ार पचास जो इंट्राडे तो खुलते ही ट्रिगर हो जाएगा, क्लोजिंग का देखा जाएगा।
जी, हो जाएगा, ठीक है, डन। वैसे मौजूदा पोजीशन की बात निकली तो कल एक इंटरेस्टिंग चीज़ हुई थी शो में।
जी
लंबे समय बाद आपने कहा था कि मौजूदा पोजीशन है तो आप उसे तो कैरी फॉरवर्ड करिए, फ्रेश लेनी है तो भी लेकर जाइए, और कल तो हमें पता नहीं था कि ये ऐसा होगा।
मैंने मैंने तो कहा वो ठीक है, आपने पकड़ लिया, कल का कल ही पकड़ लिया, आप लेने की बोल रहे हैं।
हाँ ये काफ़ी टाइम से हाँ हाँ
ऐसे बोला आपने एकदम, है ना? तो मैं भी सरप्राइज, हाँ मैंने कहा हाँ यार पहले बोले हुए टाइम हो गया।
काफ़ी टाइम हो गया।
हाँ
ये कॉन्फिडेंस कहाँ से आया?
डेटा से और मूड से, जिस तरह से चीज़ें बदली कल स्क्रीन पर, और कल मैं तो सुबह से ही तेजी में था, जबकि इतना फ्लैट खुला तो मेरे हिसाब से तो अच्छा ही खुलना चाहिए था। फ्लैट खुला तो एक अच्छा मौका मिला। और कल बैंक Nifty लगातार हाई बना रहा है, Nifty भी ठीक हो रहा है, और थोड़े ओवरसोल्ड मार्केट, हल्के मार्केट तो बढ़ने थे।
बढ़ने थे मूव आ गई वहाँ पर।
हाँ, तो इसीलिए
अगर आपने कल एडवाइस फॉलो की होगी तो आप अच्छी मूव में रहेंगे। अगर फ्रेश लिया हो या मौजूदा पोजीशन कैरी फॉरवर्ड करो, एक बार देख लेते हैं कल क्लोजिंग के समय फाइनल स्ट्रैटेजी में क्या कहा गया था।
लॉन्ग पोजीशन लेकर जाए जी, और फ्रेश भी बनाना चाहें तो बना सकते हैं।
लेकर जाएं, ओके
ये अठारह चार सौ पचास के स्टॉप लॉस के साथ आपको अठारह नौ सौ उन्नीस हज़ार तक के लेवल के लिए Nifty में लॉन्ग पोजीशन बनाना। बैंक Nifty हमारा तैंतालीस पाँच सौ पहला टारगेट था और चौवालीस हज़ार दूसरा टारगेट था। अब ये तैंतालीस पाँच सौ चौवालीस हज़ार के पहले नहीं रुकेगा। अब फिर से एक और बड़ा बोल्ड कॉल, हज़ार पॉइंट की जगह और है बैंक Nifty में।
ओके, तो बड़ी पॉइंट, बड़ी मूव के लिए और तैयार हो रहा है जो आज सुबह भी अनिल जी आपको बता रहे हैं, और ग्लोबल क्यूज से सपोर्टिव है, अच्छे गैप अप के संकेत आपको एसजीएक्स दे रहा है। बताएं सर, फिर इस सिचुएशन में नई पोजीशंस क्या बनानी है?
नई पोजीशन खरीदना है Nifty, बनानी क्या है, बस लेना ही है। अठारह हज़ार चार सौ पचास का स्टॉप लॉस है, जितना कम गैप से खुले उतना जल्दी लें, गैप से खुले तो तब नौ बज के आठ मिनट का इंतजार करें, वहाँ बता देंगे आपको।
जी
फिलहाल अठारह चार सौ पचास आपका स्टॉप लॉस है, टारगेट सात सौ, सात सौ पच्चीस छोटे, सात सौ पचहत्तर, आठ सौ मीडियम, आठ सौ पचहत्तर फाइनल टारगेट के लिए करनी है खरीदारी। जो लोग बेचना चाहते हैं जरूर शौक फरमाएं। अठारह हज़ार सात सौ पच्चीस से अठारह हज़ार आठ सौ पच्चीस की रेंज में आराम से धीरे धीरे टुकड़ों में मूड माहौल देखकर बेचें, और जितना अठारह आठ ऊपर बेच पाएंगे, टुकड़ों में बेच पाएंगे, बढ़िया होगा। अठारह हज़ार आठ सौ सतासी का लाइफ हाई है, उसके ऊपर अठारह नौ सौ पर लगाना है स्टॉप लॉस। टारगेट जो बनेंगे छः सौ पचास, छः सौ दस दो छोटे टारगेट, पाँच सौ पचहत्तर, पाँच सौ पचास मीडियम टारगेट, पाँच सौ पच्चीस और पाँच सौ तक के फाइनल टारगेट। इसके नीचे की कमजोरी दिखती नहीं है। ये हो गया आपके लिए Nifty पर बेचने की राय। अब आइए बैंक Nifty लेना है, बिल्कुल लेना है। कहाँ? तैंतालीस हज़ार छः सौ पचास। नहीं, बैंक Nifty में मुझे लगता है कि एक बार हाँ शायद स्ट्रेटजी में कुछ बदलाव है। बैंक Nifty को आपको खरीदना है तैंतालीस हज़ार सात सौ, तैंतालीस हज़ार सात सौ पचहत्तर में। ओके, नहीं, तैंतालीस छः सौ पचास, तैंतालीस सात सौ पचहत्तर, ठीक है। ये रेंज है जहाँ पर आपको बैंक Nifty में खरीदना, बराबर परफेक्ट है। तैंतालीस हज़ार सात सौ पचहत्तर कल का लो है, हाँ बिल्कुल। तो तैंतालीस हज़ार छः सौ पचास, तैंतालीस सात सौ पचहत्तर परफेक्ट है, वहाँ पर खरीदना है। तैंतालीस हज़ार पाँच सौ का आपका स्टॉप लॉस होगा, तैंतालीस आठ सौ पचास, नौ सौ पचास और चवालीस हज़ार, बस तीन ही टारगेट है।
हम्म
सिर्फ तीन टारगेट, ठीक है।
ठीक है।
ये नॉर्मल। एग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए अलग से बैंक Nifty पे स्ट्रेटजी, और कल भी आपको याद होगा हमने एग्रेसिव ट्रेडर वाली स्ट्रेटजी को राउंड ऑफ कर दिया था, तैंतालीस पाँच सौ का स्टॉप लॉस लगाकर, ये सबसे बेस्ट है। आज एग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए तैंतालीस हज़ार सात सौ के स्टॉप लॉस से खरीदारी करने की राय है। ऊपर के टारगेट सारे अंदाज से दिए हुए हैं, चौवालीस एक सौ पचास, चौवालीस दो सौ पचास, यहाँ तक तो पहुँचेंगे। उसके बाद तैंतालीस तीन सौ पचहत्तर, चार सौ पचास के आसपास।
हम्म।
बेसिकली चौवालीस एक सौ, चौवालीस दो सौ पे थोड़ी कॉल राइटिंग है, वहाँ कहीं रुक सकते हैं, वहाँ खुल सकते हैं। उसको पार करके निकले तो चौवालीस हज़ार पाँच सौ के आसपास फिर कॉल राइटिंग है, उसके आसपास कहीं पहुँचेंगे।
हम्म।
ये लेवल्स अंदाज से दिए हुए हैं, लेकिन स्टॉप लॉस वेल डिफाइंड है तैंतालीस हज़ार सात सौ का। अब आइए बेचने की स्ट्रेटजी। बेचने की स्ट्रेटजी ऐसे देखा जाए तो है ही नहीं, जो मैं कह रहा था कि इंटरेस्टिंग है, लेकिन फिर भी कोई न कोई तो बेचेगा, किसी न किसी को तो बेचना है, शॉर्ट भी करना है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
अगर आपको बेचना ही है तो चौवालीस हज़ार पाँच सौ के आसपास आप एक चांस ले सकते हैं।
हम्म। ठीक है।
अब वो आप चौवालीस चार सौ में बेचो, चार सौ पचास में, पाँच सौ में, आपकी मर्जी।
हम्म।
मेरे पास ऐसा कोई साइंटिफिक लेवल नहीं है, मैथमेटिकल लेवल नहीं है, एक इमोशनल लेवल है चौवालीस पाँच सौ का <laughs> जो मैं दे रहा हूँ।
हम्म।
उसके आसपास चाहे आप बेचिए, आपकी जो मर्जी आए स्टॉप लॉस लगाइए पचास सौ पॉइंट ऊपर का, टारगेट चौवालीस हज़ार तक के बनेंगे,
हम्म। हम्म। ठीक है।
बस उसके आसपास तक के बनेंगे।
एक ही एक ही लेवल।
वो बीच में कहाँ रुकेंगे मुझे पता नहीं, इससे ज़्यादा नहीं।
अब उसमें क्या निकालना? हम्म, सही बात। ठीक है सर।
तो चार सौ पाँच सौ पे बेचो, चौवालीस हज़ार तक आए फिर काट लो बस। तो इसलिए बेचने बेचने के लिए तो तभी बेचना है जब तैंतालीस पाँच सौ के नीचे बंद हो।
हम्म।
फ्रेश शॉर्ट तो तभी बनेगा अगर बनेगा तो, ठीक है ना।
ठीक है सर।
ये है आपके लिए।
ठीक है, चलिए ये आपके लिए सारे लेवल, सारी स्ट्रैटेजी। आज की बैन लिस्ट में भी अपडेट है सर। पीएनबी बैन से बाहर आ गया है, जीएनएफसी, बीएचईएल, डेल्टा कॉर्प बैन में बने हुए हैं।
हम्म
थोड़ा डेटा भी समझाएं।
ठीक है, थोड़ा सा बड़े दिनों बाद कैश में खरीदारी का आंकड़ा आया है 620 करोड़ का एफआईएस की तरफ से, साथ ही 556 करोड़ के उन्होंने स्टॉक फ्यूचर्स, इंडेक्स फ्यूचर्स भी खरीदे।
कैश में खरीदारी आई है। हम्म।
स्टॉक फ्यूचर्स जरूर बेचे सोलह सौ पचहत्तर करोड़ के आसपास के, तो मिले जुले आंकड़े, ना बहुत अच्छे ना बहुत ख़राब, लेकिन कैश का आंकड़ा देखकर थोड़ा सुकून मिलता है। लोकल फंड ने कुछ भी नहीं करने का डिसीजन लिया था कल, सैंतीस करोड़ की खरीदारी है।
हम्म।
अब आइए वायदा कारोबार के आंकड़ों की तरफ। Put call ratio bank Nifty का हायर साइड पे वो हम बात कर ही चुके हैं।
जी।
जो सबसे इंपॉर्टेंट लेवल आज Nifty पर आपके लिए वो है अठारह हज़ार छः सौ। तिहत्तर लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट पुट में है, तिरानवे लाख शेयरों का कॉल में है। दीप, मज़ा कब आएगा?
जी।
मज़ा तब आएगा जब अठारह सात सौ पच्चीस के ऊपर Nifty स्पॉट लेवल पर टिकट ट्रेड करना शुरू करे। क्यों आएगा मज़ा? तिरानवे लाख शेयर कॉल राइटर्स अठारह छः सौ के, चौरासी लाख शेयर अठारह सात सौ के, यानी कि करीबन करीबन एक करोड़ अस्सी लाख शेयर, बल्कि दो करोड़ शेयर मान लीजिए, जो अठारह हज़ार सात सौ के ऊपर शॉर्ट हो जाते हैं कॉल राइटर्स, तो वो आपको सपोर्ट देने का काम करेंगे।
हम्म हम्म।
उसके बाद गैप से खुलने के बाद आप अठारह हज़ार छः सौ ही नहीं तोड़ेंगे।
अच्छा, तो फिर बहुत, बहुत कंफर्ट आ जाएगा वहाँ पे।
हाँ बस ये यही बात है है ना।
हम्म।
अब आइए बैंक Nifty तैंतालीस पाँच सौ रॉक बॉटम है आपके लिए, ठीक है।
हम्म। हम्म।
अट्ठाईस लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट है, वो छोड़ो, इवन तैंतालीस सात सौ ही रॉक बॉटम है, बाईस लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट वहाँ पर है।
हम्म।
आ, गैप से खुलने के बाद तैंतालीस नौ सौ चौवालीस हज़ार ही आपके लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हो जाएगा बैंक Nifty पर।
हम्म।
क्यों? एक तो तैंतालीस हज़ार नौ सौ चौवालीस हज़ार दो, दोनों पर मिलाकर बयालीस लाख शेयर ओपन इंटरेस्ट में खड़े हैं, और सामने चौवालीस हज़ार में कॉल राइटर्स जो है इकतीस लाख शेयरों का जो हाईएस्ट है, तो जैसे ही आप चौवालीस हज़ार के ऊपर खुले ये कॉल राइटर्स अपनी शॉर्ट कवरिंग के लिए दौड़ेंगे। हल्की फुल्की रुकावट एक चौवालीस हज़ार दो सौ के आसपास से चौदह लाख शेयर छोटे से हैं, चौवालीस पाँच सौ पर अठारह लाख शेयर है, वहाँ तक जाने की जगह खुलती है, सिंपल। तो आज गैप से खुलने के बाद तैंतालीस नौ सौ चौवालीस हज़ार या तैंतालीस आठ सौ पचास, तैंतालीस नौ सौ पचास आपके लिए मजबूत सपोर्ट हो जाएगा।
ठीक है सर, तो चलिए सारे इंपॉर्टेंट लेवल्स, इंटरेस्टिंग डे होना चाहिए। गैप अप के पूरे पूरे संकेत, सौ अंक ऊपर SGX Nifty आपको दिख रहा है। आइए फिर आपको खबरें बता दें आज की और साथ ही ब्रोकरेजेस भी। कुशल, अरमान, आशीष तीनों हमारे साथ तैयार। कुशल मॉर्निंग, बताए क्या कह रहे हैं आज के ट्रिगर्स और खबरें।
मॉर्निंग दीप, ट्रिगर्स के लिहाज से आज इंपॉर्टेंट है। इनफैक्ट यहाँ पर आपको डब्ल्यूपीआई के आंकड़े, भारत के नवंबर महीने के डब्ल्यूपीआई आंकड़े आएंगे, इस पर फोकस रखना है। साथ ही पूनावाला फिनकॉर्प यहाँ पर नजर रखिए, यहाँ पर बोर्ड मीटिंग होने वाली है। एक तो पूंजी जुटाने पर कंपनी बोर्ड बैठक करेगी और साथ ही दूसरा एजेंडा भी इनके रेडार पर है, जहां पर पूनावाला हाउसिंग फाइनेंस में ये कंट्रोलिंग स्टेक भी बेचने वाले हैं। इनफैक्ट एफएल इंडिया पर नजर रखिए और साथ ही कामत होटल्स, इन दोनों कंपनियों की पूंजी जुटाने पर बोर्ड बैठक आज के दिन में ही होने वाली है। महाराष्ट्र सीमलेस 6.7 करोड़ जो बोनस इक्विटी शेयर्स थे इनके ये आज से लिस्ट होते हुए नजर आएंगे। साथ ही आईपीओ के लिहाज से सुला वाइनयार्ड्स यहाँ पर इसका आईपीओ आज बंद होने वाला है। इनफैक्ट मैं आपको इसका अपडेट भी दे दूं। प्राइमरी मार्केट अपडेट के लिहाज से यहाँ पर आपको फोकस रखना है। सुला वाइनयार्ड्स का डे टू ऑलमोस्ट 59% हिस्सा यहाँ पर भरता हुआ नजर आया है। रिटेल कैटेगरी का लगभग पूरा हिस्सा यहाँ पर भर चुका है। इनफैक्ट अबांस होल्डिंग, इसका भी डे टू अपडेट है, 28% यहाँ पर इसका आईपीओ भरा है। 23% रिटेल कैटेगरी में यहाँ पर पार्टिसिपेशन रही अब तक और क्यूआईबी ने ऑलमोस्ट भर लिया है 1.01 टाइम्स। लैंडमार्क कार्स, इसका डे वन का अपडेट भी है जिसमें 17% ये भरता हुआ दिखा है और रिटेल कैटेगरी में भी ऑलमोस्ट 0.17x का ही यहाँ पर हमें सब्सक्रिप्शन होता हुआ अभी नजर आ रहा है। तो डे टू देखना होगा कि किस तरह से लैंडमार्क कार्स का रहता है। और अंत में सफायर फूड्स, कुछ रिपोर्ट्स है जहां पर ब्लॉक डील के जरिए समारा कैपिटल और पीई फंड्स लगभग 30 लाख शेयर यहां पर बेच सकते हैं। मार्केट प्राइस से 2 से 3% के डिस्काउंट पर यह डील संभव है और कुल मिलाकर ये 400 करोड़ रुपए की जो डील है ये होने वाली है 30 लाख शेयरों की।
ओके, तो ये है आपके सारे के सारे खबरें। आ, कुछ और खबरें अरमान आपके पास भी है? मॉर्निंग बताइए।
जी बिल्कुल, येस बैंक पे आपको, आपको ध्यान रखना होगा क्योंकि बोर्ड बैठक में कार्लाइल और एडवेंट के जो को शेयर वारंट्स जारी करने को मंजूरी मिल चुकी है और दोनों को अगर आप देखेंगे तो लगभग 370 करोड़ के आसपास जो है शेयर अलॉट किए जाएंगे और वो जो भाव है वो 13.7 का जो भाव है उस पर जो है शेयर अलॉट किए जाएंगे। टीवीएस मोटर कंपनी पर भी आपको ध्यान रखना होगा, जिसमें कंपनी की तुर्की में यूरो फाइव टू व्हीलर लॉन्च करने की योजना है। एचडीएफसी लिमिटेड पर भी ध्यान रखना होगा, क्योंकि एनएससी बीएसई से बैंक के साथ मर्जर को सैद्धांतिक जो मंजूरी है वो मिल चुकी है और एनसीएलटी ने तो पहले ही मंजूरी मिल चुकी थी उनको। गुड लक इंडिया, जिसमें कन्वर्टेबल वारंट्स जारी और अलॉट करने के लिए उन्नीस दिसंबर को बोर्ड बैठक पर विचार किया जाएगा। पटेल इंजीनियरिंग, वहां पर भी अगर आप देखेंगे सोलह दिसंबर को बोर्ड बैठक में राइट इश्यू के जरिए फंड जुटाने पर विचार किया जाएगा। रिलायंस इंफ्रा की अगर बात करें तो सिंगापुर इंटरने सिंगापुर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन सेंटर ने जो कंपनी कंपनी के खिलाफ आर्बिट्रेशन अवार्ड है वो दिया है, जिसमें लगभग बारह सौ पंद्रह करोड़ का जो है वो आर्बिट्रेशन अवार्ड है। और अंत में आईएफएल वेल्थ पर ध्यान रखिएगा, बल्क डील है वहाँ पे। जनरल अटलांटिक सिंगापुर की अगर आप बात करेंगे, उन्होंने लगभग इकतीस लाख शेयर्स जो हैं बेचे हैं। वहीं उसी के साथ साथ अगर आप देखेंगे उनकी जो होल्डिंग है वो सेवनटीन पॉइंट फोर फाइव परसेंट से गिरकर अगर ट्वेंटी पॉइंट नाइन सिक्स परसेंट से गिरकर सेवनटीन पॉइंट फोर फाइव परसेंट हो गई।
ओके, तो ये है आपके लिए कुछ और एक्शन। बल्क डील भी कल हुई थी, इस पर भी रहेगा फोकस। आइए फिर आज की ब्रोकरेजेस ये क्या कह रही हैं ये भी जान लेते हैं एफआईआर में। मॉर्निंग आशीष, बताएं क्या कह रही हैं आज की रिपोर्ट्स।
गुड मॉर्निंग दीपांशु। सबसे पहले देखिए कोलगेट पामोलिव यहाँ पर रिपोर्ट्स आई एनालिस्ट मीट के बाद जेपी मॉर्गन की तरफ से रिपोर्ट है, न्यूट्रल की रेटिंग को बरकरार रखा है। सोलह सौ बयालीस की क्लोजिंग है, सोलह सौ पैंतालीस रुपये का लक्ष्य दे रहे हैं। और ब्रोकरेज हाउस में सबसे ज़्यादा बुलिश है जेफरीज, इन्होंने खरीदारी की राय को बरकरार रखा अठारह सौ पचास रुपये के लक्ष्य के लिए। नोमुरा मान रहे कि धीरे धीरे अगर आप देखें तो वॉल्यूम ग्रोथ यहाँ पर आपको इजाफा देखने को मिलेगा, पेनिट्रेशन बढ़ रहा है, पर कैपिटा स्पेंड जो है ओरल केयर पे है वो बढ़ रहा है, लेकिन डिजिटलाइजेशन इन्वेस्टमेंट्स यहाँ पर भी बढ़त देखने को मिल रही है। सोलह सौ रुपये का टारगेट है। वहीं सिटी अगर आप देखें तो अपने व्यू पर बरकरार है, बिकवाली की राय को बरकरार रखा है उन्होंने चौदह सौ पचास रुपये के लक्ष्य के लिए। डॉक्टर लाल पैथ लैब कल यहाँ पर तेज़ रिएक्शन देखने को मिला था, आज यूबीएस की तरफ से रिपोर्ट आ गई है, खरीदारी की राय को बरकरार रखा है अट्ठाईस सौ रुपये के लक्ष्य के लिए, दो हज़ार तीन सौ अट्ठावन रुपये की क्लोजिंग है। और ये मान रहे कि जो दिल्ली में कुछ फ्री टेस्ट की बात की जा रही है, ऐसे बहुत कम इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। हालांकि दिल्ली से अगर आप देखें तो डॉक्टर लाल के करीब बीस से लेकर पच्चीस परसेंट आय सीधे तौर पर वहाँ से आती है। टाटा मोटर्स मॉर्गन स्टैनली ओवरवेट की रेटिंग को बरकरार रखे हुए हैं, चार सौ उन्नीस की क्लोजिंग, पाँच सौ दो रुपये का टारगेट। टीवीएस मोटर यूबीएस खरीदारी किराए को बरकरार रखे हुए हैं तेरह सौ पैंतीस रुपये के लक्ष्य के लिए। इंटरग्लोब एविएशन यहाँ पर लगातार रिपोर्ट्स आ रही हैं, अच्छी रिपोर्ट है क्रेडिट सुइस की तरफ से, आउट परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा है, दो हज़ार तीस रुपये की क्लोजिंग है, तेईस सौ पचास रुपये का लक्ष्य दिया। और अंत में हैवेल्स यहाँ पर भी देखिए इन्वेस्टर मीट के बाद क्रेडिट सुइस की तरफ से रिपोर्ट आई है, आउट परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा है, ग्यारह सौ बावन की क्लोजिंग है, चौदह सौ पचास रुपये का इन्होंने लक्ष्य दिया।
ओके, तो ढेरों ब्रोकरेज रिपोर्ट्स हैं आज जहां पर आपको करना है फोकस, और कई सारे स्टॉक्स भी हैं <clears throat> जो खबरों के दम पर आपको एक्शन में आते हुए दिख सकते हैं। तो काफ़ी सारी कंपनीज हैं जो रेडार पर रहेंगी, बट अनिल जी आ, एक कंपनी के बारे में आपसे भी बात करनी थी, पेटीएम बायबैक।
जी।
पिछले हफ्ते जब आया था कि बायबैक सोचना था, तो आपने एक डिटेल एनालिसिस भी करी थी इस पर कि क्या क्या वजह हो सकती है, छह कारण दिए।
यस, हमने छः छः कारण दिए थे, क्या क्या कारण हो सकते हैं बायबैक के।
हम्म, अब जो ये बायबैक आ गया है, साढ़े आठ सौ का, साढ़े आठ सौ करोड़ ये बायबैक पे स्पेंड करेंगे, आठ सौ दस का ये भाव है, इससे क्या समझना चाहिए?
ये हम्म हम्म
इक्कीस सौ पचास आई थिंक इनका आईपीओ प्राइस था। <clears throat> मज़ा नहीं है
मज़ा नहीं। देखिए, पहली चीज़ तो ये कि तैंतीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, पैंतीस हज़ार करोड़ समझ लो राउंड फिगर में, आ, उसके सामने आठ सौ करोड़ का, राइट, यानी कि मतलब ऐसा कोई बहुत बड़ा तोड़फोड़ बायबैक साइज नहीं है।
जी। हम्म हाँ, बड़ा अमाउंट नहीं है, बिल्कुल नहीं है, नहीं है।
दूसरा, ओपन मार्केट परचेज है, टेंडर ऑफर नहीं है।
हम्म जी।
टेंडर ऑफर हो तो आप खरीद कर टेंडर करना चाहेंगे ये वो, तो ओपन मार्केट परचेज में हाँ कंपनी एक बात ज़रूर कह रही कि जो की मैनेजर पर्सन यानी कि जो इम्पोर्टेंट लोग हैं कंपनी के, वो इस बायबैक में शेयर नहीं बेचेंगे।
हम्म हम्म नहीं बेचेंगे।
कई लोग ये सोच सकते हैं अरे ऐसे कैसे बायबैक में नहीं बेचेंगे, मतलब वो जनरली टेंडर ऑफर होता है तो आप टेंडर नहीं करेंगे, लेकिन ये कि इसमें भी हो सकता है अगर जो टॉप मैनेजमेंट ये कह दे कि हम भाग नहीं लेंगे बायबैक में, यानी कि जब तक बायबैक खुला हुआ है तब तक वो शेयर नहीं बेचेंगे मार्केट में, वो एक तरह से शेयर नहीं देना हुआ, सो वो कर सकते हैं।
हम्म हम्म राइट, नहीं देना हुआ।
लेकिन उनमें है कौन है? विजय शेखर शर्मा साहब है जिनके पास नौ परसेंट है करीबन करीबन, राइट।
हम्म जी जी
उसके अलावा तो कोई खास नहीं, सतहत्तर परसेंट अभी भी इंस्टीट्यूशंस के पास है, बाकी रिटेल विटेल ये तो बाकी यानी कि अभी भी नब्बे परसेंट तो अवेलेबल है ही है ना जो बेचना चाहे।
हम्म
अब मज़े की बात है,
हम्म
अगर कंपनी ये सोचती है कि हमारा बायबैक आठ सौ दस रुपये तक होना चाहिए, इसका मतलब कंपनी के लिहाज से वो वैल्यूएशन ठीक है, कंपनी खुद ही आठ सौ दस रुपये मान रही है।
हम्म आ, एक तरह से उन्होंने आइडिया दे दिया कि ये हमें, हाँ।
हाँ, कोई भी रिपोर्ट जो इनके लीड मैनेजर्स थे इशू के, उनकी हज़ार ग्यारह सौ ग्यारह सौ रुपये के आसपास के ऑन एन एवरेज सबके टारगेट है, ग्यारह सौ से ऊपर के टारगेट किसी के नहीं है, इक्कीस सौ पचास रुपये इशू प्राइस थी, right.
आ, हम्म यस सर, यस सर, हम्म जी सर, जी।
So I think buyback वो फुस वाला पटाखा है जिसमें मैंने छः कारण दिए थे, I don't know वो छः कारण अगर सामने आ सकते तो मैं बताता था आपको।
हम्म
दीप, उसमें से जो सबसे बड़ा कारण मुझे नज़र आता है जिसकी वजह से प्रमोटर्स होल्डिंग बढ़ाने के लिए ना है, क्योंकि प्रमोटर कोई है नहीं, फटाफट दूसरा भी लाइए क्योंकि मुझे एक सारे याद नहीं।
ना है,
ईपीएस बढ़ाने के लिए ना है क्योंकि अभी तक लॉस मेकिंग है।
हम्म
नेक्स्ट, शेयर प्राइस को सपोर्ट करने के लिए हाँ, यही सबसे बड़ा कारण है।
हम्म
कैश रकम का इस्तेमाल करने के लिए ठीक है, हाँ से ना कुछ भी बोल सकते हैं, और वैसे भी नौ हज़ार करोड़ बचा है कैश है तो उसका दस परसेंट ही इस्तेमाल करें तो वो भी एक तरह से नहीं हो जाता है।
ठीक है वो मतलब हाँ हाँ
शेयर होल्डर को फ़ायदा देने के लिए पार्शियली हाँ है।
हम्म हम्म
और आखिरी टेक ओवर के आक्रमण बचने के लिए जो जिसमें चार इमोजीज जो लगाई वो अभी भी लगी हुई है।
सवाल अभी भी उठता है।
सवाल अभी भी है कि क्या कोई टेक ओवर कैंडिडेट मैं कोई कोई इसको टेक ओवर कर सकता है, ये हो सकता है भगवान जाने।
हाँ हम्म
लेकिन ओवरऑल इस बायबैक के दम पर अगर आप ये सोचें कि आज सुबह सुबह आकर आपको पेटीएम खरीदना चाहिए तो ये आपकी गलतफहमी है।
हम्म हम्म
450 के आसपास का लो बनाया वो शायद जल्दी से ना टूटे, वो होल्ड करे, लेकिन इस बायबैक को देखकर कोई खरीदा खरीदने आएगा आज सुबह सुबह, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
लो बनाए बिल्कुल। हम्म ऐसा नहीं है।
अगर किसी को कंपनी की परफॉर्मेंस पर आगे प्रॉफिट प्रॉफिट में आने पर इस पर भरोसा है तब तो अलग बात है, बाकी बायबैक को देख के खरीदना नहीं बनता।
हम्म हम्म
और हो सकता है एक बार अगर आज गैप से खुल जाए, कुछ हो जाए, तो प्रॉफिट बुकिंग आने की पूरी संभावनाएं बनेगी।
अंडरस्टूड।
जिन लोगों ने बायबैक की उम्मीद में खरीदा है उनको भी तो थैंक यू करना है।
हम्म हाँ करेक्ट करेक्ट ठीक।
हाँ, तो इसलिए कूद कूद कर खरीदने का मन ना रखें।
हम्म, सावधानी बरतिए पेटीएम पर। पहले भी एनालिसिस दी थी और अब बाय बैक पर भी अनिल जी का व्यू आपके सामने है। आइए फिर पेटीएम जैसे और कौन से स्टॉक्स हैं रेडार पर, कौन से बेहतरीन पिक्स हैं, करते हैं हमारे एक्सपर्ट्स का स्वागत। बिल्कुल पिक ऑफ द डे का।
बिल्कुल एक्सपर्ट्स का पूरा दमदार पैनल हमारे साथ कार्यक्रम में शामिल हो रहा है। कुणाल जी, राकेश जी तैयार हैं, मोदी जी आ चुके हैं, अमरीश सर भी आ चुके हैं। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले अमरीश सर, आपके साथ शुरुआत की जाए। बताएं सर, आज आपकी पसंद का share pick of the day.
Pick of the day Anil ji, good morning Anil ji और गुड मॉर्निंग दीप। uh, आज का पिक है आईओसी। uh, इस क्वार्टर में from beginning of October crude prices हम लोग देखें कि नियरली ट्वेंटी परसेंट गिरा है और इस साल रशियन क्रूड इंपोर्ट करीब 16 परसेंट ऑफ द बास्केट है compare to 2 percent last year और रशियन क्रूड पे हाई डिस्काउंट मिलता है। I mean currently it's expected कि बिलो सिक्सटी डॉलर्स हम लोग को मिलेगा Russian crude. Whereas retail prices जो देखते हैं अक्टूबर फर्स्ट से uh, कुछ कम नहीं हुआ है, it is the same rate from October first till date. क्योंकि demand recovery for petroleum products भी रोबस्ट है। नवंबर का डिमांड नियरली एट मंथ हाई है और इन्फ्लेशन भी कूल ऑफ हुआ है, तो मुझे लगता नहीं कि retail prices will come down hurry. तो मार्केटिंग मार्जिन्स जो है वो काफ़ी बढ़ेंगे, तो क्यू थ्री के जो अर्निंग्स है सुपर हो सकते हैं। So from that point of view मैं बोलूँगा buy at the current levels for a target of 94।
Okay, तो आईओसी है वो स्टॉक जहां पर चौरानवे रुपए के टारगेट के लिए करें आप खरीदारी। मोदी जी सुप्रभात, आपका pick of the day.
Good morning Anil ji, good morning Deep. Pick of the day रहेगा SBI, State Bank of India को लॉन्ग करके चलेंगे। एक ट्रायंगुलर पैटर्न ये काउंटर बना रहा है, हालांकि उसका ब्रेकआउट अभी नहीं आया है। 618 जैसी ब्रेकआउट देगा उसके बाद स्टॉक में तेजी बनना शुरू हो जाएगा। तो आज के सेशन के लिए 626 पहला टारगेट बनेगा, 626 भी निकलते हैं तो 632 रुपए तक के upside move State Bank of India में नजर आते हैं। थोड़ा सा प्रीएम्प्ट कर रहे हैं, 618 के ऊपर अग्रेसिव होकर बाय करके चलने की सलाह दे रहे हैं 632 तक के टारगेट्स के लिए। स्टॉप लॉस आएगा 609 का।
सौ नौ के स्टॉप लॉस के साथ एसबीआई में करें खरीदारी, ये राय मोदी जी की। सुप्रभात बंसल जी, बताएं सर क्या है इरादा?
सुप्रभात अनिल जी, सुप्रभात दीपांशु। अनिल जी, इरादा तो नेक है और खरीदारी का इरादा है और खरीदना है महिंद्रा सीआई ऑटोमोटिव, इसमें खरीदारी की राय है।
हम्म।
स्टॉक ने एक ब्रेकआउट लिया था, काफी समय से एक नैरो रेंज में घूम रहा है और चार्ट देख के अनिल जी वो प्रीएम्प्ट कर रहा हूं कि एक बड़ा अपमूव देखने को मिलेगा। रिस्क रिवॉर्ड काफी फेवरेबल है। 288 के अराउंड की कल की क्लोजिंग है। 280, 280 के नीचे का स्टॉप लॉस लगाएं। 303, 309 के लक्ष्य के लिए महिंद्रा सीआई में खरीदारी की राय है।
ओके, महिंद्रा सीआई ऑटो ये है 280 के स्टॉप लॉस के साथ 303 और 309 के टारगेट के लिए। कुणाल जी से मेरा मासूम सा सवाल एक, कहाँ है कुणाल जी? कुणाल जी, जब मैंने पूछा बंसल जी को कि क्या है इरादा, तो मैंने तो सवाल सिंपल सा पूछा, इरादा क्या है, मतलब क्या खरीदेंगे क्या बेचेंगे।
जी अनिल जी।
अगर बंसल जी सामने से ये कहें कि इरादा नेक है, तो क्या इसे चोर की दाढ़ी में तिनका समझा जाए?
जी। हम्म।
हमने तो कभी उनके इरादे पे कोई शक जताया नहीं।
नहीं नरेंद्र जी,
जी।
अनिल जी देखिए, हमारे, हमारे बंसल जी न केवल नेक हैं बल्कि अपने आप में केवल एक हैं।
हाँ,
तो अनिल जी बिल्कुल सही कह रहे हैं अनिल जी,
यूनिक। ओके ठीक है, तो बंसल जी नेक भी हैं, अब नेक माना जाए।
यूनिक, तो इसलिए अनिल जी नेक माना जाए इन्हें, फेस वैल्यू पर लीजिए अनिल जी।
बंसल जी एक्सेप्टेड, बंसल जी कुणाल जी की मोहर लग चुकी है, एक्सेप्टेड। ओके आइए कुणाल जी बताएं सर, आपका क्या इरादा है?
अनिल जी, अनिल जी मेरे इरादे बंसल जी से भी ज्यादा नेक हैं और मैं बंसल जी से भी ज्यादा नेक हूं अनिल जी, ये तो आपने आजमाई लिया हुआ अनिल जी।
बहुत ही बढ़िया सर, वेरी वंडरफुल, बताइए।
अनिल जी खरीदारी की राय है और एक बैंक स्टॉक खरीदना है, बैंक्स में आग लगी हुई है, आरबीएल बैंक में खरीदारी की राय है। कल के ट्रेड में हमने देखा कि एक बुलिश फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट आरबीएल बैंक के चार्ट पर आता हुआ दिखाई पड़ रहा है। मुझे लगता है आज भी तेजी कायम रहेगी और आरबीएल बैंक खरीद करके चलें। यहाँ पर एक स्टॉप लॉस रख लें एक सौ छप्पन रुपए पर, 156 का फ्यूचर्स में स्टॉप लॉस रखें। पहला टारगेट होगा एक सौ तिरसठ रुपए का, दूसरा टारगेट एक सौ छियासठ रुपए का। 166 के टारगेट के लिए आरबीएल में मेरी खरीदारी कराएं।
ओके, <clears throat> ये है आपके लिए आरबीएल बैंक, जहां पर करनी है खरीदारी। कल काफ़ी एक्शन में भी काउंटर्स आ रहे थे। एक बार अमरीश सर से भी पूछा जाए, अमरीश सर स्पेशली ये जो मिड कैप बैंक्स एक्शन में आए हैं, आरबीएल देख लीजिए, बंधन देख लीजिए, IDFC first and of course across the board सारे पीएसयू बैंक्स। यूको बैंक में आपने कल सर्किट भी लगते हुए देखा, इंडियन बैंक कल अच्छे एक्शन था, बैंक ऑफ महाराष्ट्र, आईओबी। क्या व्यू बन रहा है सर? कोई खास वजह जो ये सारे बैंक्स फोकस में आ रहे हैं, कोई स्टॉक जो आपके रेडार पर हो?
मोमेंटम का काफ़ी अच्छा है और मुझे लगता है कि जो Q3 के नंबर्स आएंगे वो भी बेटर रहेंगे from whatever we have seen in the last two three quarters. और जो छोटे बैंक्स हैं वहाँ पे तो इंटरेस्ट है। uh, मुझे लगता है कि स्टॉक्स लाइक येस बैंक जा सकता है और भी possibly to levels of about 28। South Indian Bank शायद लेवल्स ऑफ अबाउट 21 टू 23 जा सकता है। तो मुझे लगता है कि at least for the next two to three weeks interest रहेगा। But then I mean possibly once the results are out, शायद उस uh, उस टाइम पे जो वैल्यूएशन है I think it will be fully valued. तो I think people should be buying only for for the next two to four weeks.
Okay, तो ये है आपके लिए कुछ मिड कैप बैंक्स जहां पर आपको रखना है फोकस। आज आपको मूव ये काउंटर्स दिखा सकते हैं। सफायर फूड्स, इस पर भी रखनी है फोकस। खबरें आई हैं, आ, हम वेरीफाई करने की कोशिश कर रहे हैं, बट खबरें ये हैं कि आज ब्लॉक डील के जरिए समारा कैपिटल और कुछ पीई फंड्स 30 लाख शेयर्स बेच सकते हैं 2 से 3% के डिस्काउंट पर। आ, आ, ये डील संभव है, तो बड़ी डील हो सकती है सफायर फूड्स में। एक बार कुणाल जी चार्ट्स देख लें सर, सफायर फूड्स।
देखिए, जिस तरह का चार्ट है दीपांशु, हमने देखा है कि स्टॉक में एक अच्छा मोमेंटम बना है। मुझे लगता है कि जिनके पास पोजीशन है फिलहाल बने रहे, कोई खरीदारी का संकेत चार्ट पर नहीं है, लेकिन अगर लॉन्ग टर्म में आपने खरीदा हुआ है तो बिल्कुल मेरी बने रहने की, निवेशित रहने की राय है।
सफायर फूड्स पर आपको करना है फोकस, ये रेडार पर रहेगा आपके लिए। टीवीएस ये भी रेडार पर रहेगा। टर्की में यूरो 5 टू व्हीलर्स की इन्होंने लॉन्च करी है, वैसे भी थोड़ा एक्शन में रहे हैं सारे ऑटो स्टॉक्स। टीवीएस का चार्ट क्या कहता है मुदित जी, जरा बताएं सर।
कंसोलिडेशन में है ये स्टॉक, 1045, 1050 ये मेजर हर्डल का काम कर रहा है। जैसे ही 1050 का ब्रेकआउट आएगा ये स्टॉक 1100 रुपए तक के अपसाइड में देता हुआ नजर आएगा। तो ओवरऑल यहाँ पर जो पोजीशन है होल्ड करके चलेंगे 1015 के स्टॉप लॉस के साथ। 1050 के ऊपर अग्रेसिव होकर बाय करेंगे, 1100 तक के टारगेट्स नजर आते हैं।
तो ये है आपके लिए टीवीएस मोटर, जहां पर आपको रखनी है नजर। 1100 तक के टारगेट इस काउंटर में मुदित जी को नजर आ रहे हैं। आईएफएल वेल्थ, ये भी एक और इंटरेस्टिंग काउंटर हो सकता है। जनरल एटलांटिक ने यहाँ पर 31 लाख शेयर साढ़े तीन परसेंट हिस्सेदारी बेची है, स्टेक कम किया है। उसके सामने कुछ अच्छे बायर्स भी रहे हैं। कैपिटल इनकम बिल्डर ने आ, करीब 3.4% हिस्सेदारी करी है 1810 के लेवल पर। आईएफएल वेल्थ अमरीश सर ट्रैक करते हैं सर आप इस काउंटर को?
आईएफएल वेल्थ ज़्यादा ट्रैक नहीं करता तो इस पर टिप्पणी देना थोड़ा मुश्किल है मेरे लिए।
सर पर बंसल जी एक बार चार्ट जरूर देख लें सर। आईएफएल वेल्थ कल 2.5% ऊपर बंद हुआ है।
दीपांशु, बेहतरीन टेक्निकल स्ट्रक्चर है, अच्छी एक्यूमुलेशन में चल रहा है। तो जैसे आईएफएल फाइनेंस निचले स्तरों पे था तो सेम चार सौ रुपए के नीचे जब चलता था आईएफएल फाइनेंस तो एक्यूमुलेशन फेज में था। सेम पैटर्न आईएफएल वेल्थ का है, इन स्तरों पर करेक्शन पे खरीदना चाहिए। सत्रह सौ के नीचे जाता नहीं लगता है, बाईस सौ, बाईस सौ पचास के लक्ष्य आईएफएल वेल्थ में देखने को मिलेंगे। और अनिल जी, आपने अगर एक चीज नोट करी हो तो दीपांशु, अगर अनिल जी को स्क्रीन पर लाए हैं आप तो।
अनिल जी हमेशा स्क्रीन पे ही होते हैं, आपको डाउट क्यों है?
नहीं अनिल जी, अब हमारा स्क्रीन थोड़ा स्लो चलता है, जब तक आप देखेंगे। देखिए अनिल जी, लास्ट टाइम आप हॉलीडे पे जब गए थे अजरबैजान, तो वो ट्विटर पे अनिल जी सोशल मीडिया पे ट्रेंडिंग हुआ था।
जी हाँ। हाँ।
और अभी आप अनिल जी काफी देश घूम के आए हैं छोटे-छोटे, उनमें से पब्लिकली एक ही देश लोग जानते हैं, वो है टर्की।
हाँ। हम्म।
तो अभी देखिए टीवीएस मोटर का लॉन्च भी टर्की में हो गया।
हम्म।
और आप तो अनिल जी इधर उधर देखते नहीं है, बट अगर आप देखें तो टर्की जो एज ऑफ नाउ है ना, मोस्ट सॉट आफ्टर डेस्टिनेशन हो गया है यूरोप का, कि जहां पे सबसे ज्यादा लोग जा रहे हैं।
हाँ।
अब कारण चाहे कुछ भी हो, एक कारण तो ये बताया जा रहा है कि सबसे सस्ता यूरोप के अंदर टर्की, टर्की है, सुंदर तो है ही है।
हम्म।
और अब जब से आप होके आए अनिल जी, टर्की भी मतलब कि नक्शे पे आ रहा है।
हम्म।
अभी टीवीएस की भी अनिल जी न्यूज आई, इससे पहले कभी किसी ने सुना था किसी कंपनी का कुछ लॉन्च हो रहा है? अभी दीप, दीप ने बताया कि टीवीएस ने कुछ लॉन्च करा है टर्की के अंदर।
हम्म। हाँ, दो तीन चीज़ें बता दूं आपकी इसमें हो गया। पहली चीज़ तो ये बार बार आप जो कहते हो आप इतनी लंबी छुट्टी पे गए, एक हफ्ते गए, <clears throat> जितनी छुट्टी मैंने ली उतनी दीप ने भी ली।
हाँ।
दीप के लिए किसी ने कुछ नहीं कहा। <laughs> इट हर्ट्स। दीप तो और मैंने बराबर ही ली, मेरी एक दिन एक्स्ट्रा हुई वो फ्लाइट की वजह से। रहा सवाल दूसरा टर्की का, तो टर्की जाने की सबसे बड़ी वजह बता दूं आपको।
हम्म।
पिछले एक साल में सबसे ज़्यादा अगर दुनिया भर में कोई करेंसी <laughs> डॉलर के मुकाबले में गिरी है तो टर्की 80% उनकी करेंसी गिरी है, तो <clears throat> वो थोड़ा सस्ता हो गया।
हम्म। हाँ, गिरी है। यस, यस।
देखो हम तो सुमित जी तो जानते हैं, हम सब लोग तो वही अंदर लगाते हैं सस्ता कहाँ है और क्या है, बस वही वाला देखो।
हाँ। वैल्यू का है।
जब दूसरी कोई करेंसी गिरेगी तो उसके बाद चले जाएंगे, आज ये गिरी हुई तो इधर चले, तो आपके लिए वो मतलब वो कहते हैं ना कि वो वैल्यू फॉर मनी होना चाहिए।
जी।
बाकी तो सब ठीक है, सब देशों की अपनी अपनी खूबसूरती है, अपना अपना इतिहास है, अपनी हर एक की यूनिकनेस है।
हम्म।
<clears throat> बाकी तो है ना बेस्ट है बंसल जी, ये सब चक्करों में पड़ो मत, हिंदुस्तान घूमो, इनक्रेडिबल इंडिया, वही देखो।
हम्म।
अभी पहले हिंदुस्तान तो पूरा देख लें, बाकी चीज़ें चलती रहेगी।
हम्म।
ओके, तो चलिए ये है टीवीएस मोटर्स की।
अनिल जी,
जी, जी कुणाल जी, जी
अनिल जी, अनिल जी देखिए, अनिल जी अब इतनी ज्यादती ना करें। अनिल जी एक तस्वीर तो डाल दीजिए टर्की की, अब तो खुलासा भी हो गया कि आप कहाँ गए थे।
हाँ, नहीं तो उसमें क्या है, वो तो सबको पता है। चलिए निकालता हूँ इस वीकेंड पे निकालता हूँ फोटो।
हम्म, कोई अच्छी सी डाल।
हाँ
यानी जी एक,
हम्म।
हाँ
एक तस्वीर अनिल जी, वहां की वो जो टोपी होती है फेस कैप, अगर आपने
अच्छा, वो जो आइसक्रीम देते हैं, वो जो लगा के, वो जो जो आइसक्रीम आपके हाथ में, जो आइसक्रीम हाथ में नहीं आती हो,
अगर पहनी हो अनिल जी तो उसके साथ। जी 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 अनिल।
नहीं वो कैप कैप जो होती है ना, हाँ फेज बोलते हैं थिंक, हाँ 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 आइसक्रीम देते हैं, वो किया आपने?
हाँ वो होती है जिसमें यहाँ थोड़ी लटकी रहती है, हाँ, और वो जो जनरली टर्की वाली आइसक्रीम जो देते हैं ना लोग, वो लंबी सी डंडी होती है। मैं पहले ही एक बार, हाँ, मैं भुगत चुका हूँ।
अच्छा ये पहले कर चुके हैं, ओके <laughs> ओके।
हाँ, तो आपने समझ में आ गया अपना Nifty और बैंक Nifty ठीक है, पकड़ में आ जाते ही आइसक्रीम पकड़ में नहीं आएगी। आइए बढ़ते आगे, और हमारे साथ बहुत देर के बाद जुड़ चुके हैं सुमित जी।
हम्म
सुमित जी ट्रैफिक में बिजी रहे, अटक गए कहीं?
हाँ अनिल जी, बहुत ट्रैफिक मिल गया रास्ते में।
हाँ, सुमित जी ने मुझे पहले ही फोटो भेज दी आठ बजकर बीस मिनट पर ट्रैफिक। आपको क्या लगा मैं मान लूंगा ये आज की फोटो है?
अनिल जी बिल्कुल आज की फोटो है।
और कहे, अरे सर इससे जब अगर भेजनी थी ना तो गूगल से बढ़िया बढ़िया वाली निकालते, खाली ट्रैफिक करके ट्रैफिक पिक करके डालते, आपको एक से एक बढ़िया मिल जाती।
हम्म हम्म
इसमें इतना मजा आया नहीं, इसमें ज़्यादा ट्रैफिक लग नहीं रहा है।
हम्म
फिर भी चलो आप पहुंच गए, अच्छी बात है। सुमित जी को सुप्रभात। बताएं sir pick of the day.
Good morning Anil ji, good morning Anil ji. जो पिक आज चुना है वो है एसबीआई लाइफ। एसबीआई लाइफ 1275 1277 के आसपास खरीदारी करके चलने का सलाह रहेगा। एसबीआई लाइफ के अंदर मोमेंटम बन रहा है और स्टॉक यहाँ से ऊपर का मूव दिखाने को तैयार है। 1260 का इसके अंदर नीचे में स्टॉप लॉस लगाना है और ऊपर के अंदर 1300 रुपए का पहला टारगेट बनेगा, 1320 का दूसरा टारगेट बनेगा। तो एसबीआई लाइफ के अंदर एक से दो दिनों के लिए खरीदारी करें 1260 के स्टॉप लॉस से 1300 से 1320 के टारगेट्स की।
के एसबीआई लाइफ, इस पर आपको रखनी है नज़र, ये काउंटर भी रेडार पर रहेगा। भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल पावर एक्सचेंज बन चुका है आईईएक्स, इनकी तरफ से ये अपडेट आपकी स्क्रीन पर आते हुए दिख रहा है इस समय। आ, वैसे अमरीश सर, आईईएक्स रिसेंटली फोकस में रहा है क्योंकि ये जो पावर अमेंडमेंट बिल रहा है उससे अब आप जो पावर, जो कार्बन न्यूट्रल सर्टिफिकेट्स हैं उसकी ट्रेडिंग की भी मंजूरी दे दी गई है। और हम देखते हैं ई क्या एनर्जी तो ऑलरेडी स्पेस में है, बट आईएक्स के लिए भी माना जा रहा है ये अपॉर्चुनिटी बन सकती है। जरा आईएक्स के बारे में अपना व्यू दें सर।
आईएक्स काफ़ी वीक रहा है डिस्पाइट द पॉजिटिव न्यूज़ जो आते रहता है बीच बीच में। I mean it has not been able to perform, तो इससे भी मुझे लगता नहीं कि बहुत ज़्यादा ऊपर जा सकता है। पॉसिबली टू लेवल्स अबाउट 160, 165, उसके ऊपर जाना मुझे मुश्किल लगता है।
160 एक सीलिंग बन जाता है जहाँ तक आईएक्स का सवाल है, उसके ऊपर शायद ये काउंटर नहीं जा पाए। वागले साहब भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं और वागले साहब का भी करते हैं स्वागत। गुड मॉर्निंग सर, बताएं आपकी पिक ऑफ द डे क्या रही?
Deepanshu good morning, Anil ji good morning. मेरा पिक ऑफ द डे आज भी रादर आज इंडसइंड बैंक रहेगा। कल मैंने ये ड्यूरिंग द डे कवर किया था, कल बहुत बड़ी मूव आई नहीं, हल्का सा ऊपर क्लोज हुआ है, लेकिन मुझे लगता है आज वो मूव आनी चाहिए जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। 1235 का बंद है लगभग। मेरे को 1260 1270 तक के लेवल्स एक से दो दिन में दिखते हैं। पोजिशनली 1300 के पार जाना चाहिए एक आध हफ्ते में। आपका स्टॉप लॉस 1220 के नीचे होना चाहिए।
बैंक तैयार है तेज दौड़ लगाने के लिए।
मजबूत नजर आ रहा है। आज दो बैंक्स आ चुके हैं रिकमेंडेशन लिस्ट में, इनफैक्ट तीन, एसबीआई, आरबीएल, इंडसइंड बैंक, तीनों में खरीदारी करने की राय। टारगेट वागले साहब की तरफ से कम ही आते हैं, तीन तीन <laughs> आज मिले हैं आपको 1260, 1270 और 1300 तक के टारगेट के लिए करनी है आपको खरीदारी। खरीदारी करनी है कब? जब बाजार खुलेगा तब।